Friends, welcome to my English Academy. और आज जो हम सीखने वाले हैं वो है ओ साउंड वर्ड। ओ, जब ओ और ए दोनों लेटर जब मिलकर किसी वर्ड में आते हैं तो इसकी जो साउंड होती है वो है ओ की साउंड। लेटर ओ का नेम, लेटर ओ का नेम बोलते हैं इसमें। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। ओ ट ओट, ब ओ ट बोट, क ओ ट कोट, ग ओ ट गोट, फ्ल ओ ट फ्लोट, ब्ल ओ ट ब्लोट, थ्र ओ ट थ्रोट, म ओ ट मोट, ल ओ ड लोड, र ओ ड रोड, ट ओ ड टोड, स ओ प सोप, फ ओ म फोम, र ओ म रोम, ल ओ न लोन, स ओ र शोर, ओ क ओक, स ओ क शोक, ल ओ फ लोफ, क ओ स्ट कोस्ट, र ओ स्ट रोस्ट, ट ओ स्ट टोस्ट, क ओ च कोच, क क र ओ क क कॉक, र ओ रो च कॉकरोच। चलो इसके meaning देख लेते हैं। ओट, ओट जो हम खाने के लिए यूज़ करते हैं, जो ग्रेन जो ओट का बना हुआ हो, ओट रहता है उसे हम ओट कहते हैं। बोट, बोट आप सभी जानते हैं। बोट जो क्या करता है, नाव जो हम तालाब, अ, नदियों में चलता है, ये क्या कहलाता है, बोट। कोट, कोट क्या होता है, जो पहनने के लिए यूज़ करते हैं।
ये ऐसा बना हुआ होता है, ये कहलाता है गोट। गोट, गोट मीन्स होती है बकरी। फ्लोट, फ्लोट मीन्स होता है तैरना। फ्लोट मीन्स तैरना, जैसे जैसे ये नाव नदी में बिना स्लोली स्लोली बिना मतलब एयर के और वाटर की हेल्प से ये तैरती है, इसे क्या कह इसे क्या कहते हैं? फ्लोट। ब्लोट, ब्लोट मीन्स होता है आ, जैसे कुछ आ, हमारे बॉडी में कुछ चोट लग जाती है तो सूजन आ जाती है, फूल जाता है, तो उसे कहते हैं ब्लोट। थ्रोट, थ्रोट मीन्स होता है गला। और मोट, मोट मीन्स होता है जो जैसे किले होते हैं और किले के ये चारों ओर एक खाई होती है और इस खाई में जो अपने एनिमी से बचने के लिए इसमें पानी होता है, इसमें पानी होता है, तो इससे ही इस पानी वाले प्लेस को ही हम क्या कहते हैं, इस खाई को मोट कहते हैं। लोड, लोड मीन्स जो आ, किसी चीज़ पर लोड करना, ये भी लोड कहलाता है। भारी हो जाना, ये भी लोड कहलाता है। रोड, दिस इज रोड. फिर है टोड। टोड ये मेढक का ही एक प्रजाति होता है जो स्थल पर रहता है, ज़मीनों पर, ज़मीन पर रहता है, इसे टोड कहते हैं। सोप, सोप मीन्स साबुन। फोम, फोम मीन्स जो झाग होता है, इसे क्या कहते हैं? फोम। फिर है आपका रोम। रोम मतलब आ, एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमना, इधर उधर घूमना, ये क्या कहलाता है आपका? अभी यहाँ पर है, फिर जाके इधर घूमने चले गया, या फिर हम कोई एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर घूमते रहते हैं, वो क्या कहलाता है? रोम। लोन, लोन लेना बैंक से, किससे? बैंक से लोन लेना, ये कहलाएगा लोन। फिर है शोर। शोर मतलब जो ऊंची उड़ान भरते हैं, ऊंची उड़ान जो भरते हैं इसे क्या कहते हैं? शोर। ओक, ओक ये एक ट्री का नाम है। शोक, शोक मीन्स होता है डूबना, डुबाना भी होता है या भिगोना होता है, soak means. Loaf, loaf means जो ब्रेड होता है, ब्रेड का टुकड़ा, ये क्या कहलाता है? लोफ। कोस्ट, कोस्ट मीन्स होता है जो समुद्र का किनारा होता है, समुद्र का जो ये किनारे वाला पार्ट होता है, ये क्या कहलाता है? कोस्ट, तट, किनारा। Coach, sorry roast, roast means होता है आ, किसी को आ, रोस्ट करना, जैसे हम आ, किसको रोस्ट करते हैं, जैसे आप अगर नॉनवेज खाते हैं तो चिकन को रोस्ट करते हैं, तो ये क्या कहलाता है? रोस्ट। टोस्ट जो ब्रेड होता है, ये जब सूख, इसको सूख जाता है, जो सूखा हुआ ब्रेड होता है उसे कहते हैं टोस्ट।
कोच, कोच जो प्रशिक्षक होता है उसे कोच कहते हैं। कॉकरोच, कॉकरोच तो आप सभी जानते हैं, ये एक प्रकार का इंसेक्ट है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो please like, subscribe and share. Thank you for watching this video.